तो इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि website को होस्ट फ्री में कैसे कर सकते हैं GitHub के मदद से। तो GitHub हमारे पास एक सर्विसेज प्रोवाइड करता है जिसका नाम है GitHub Pages, जिसमें आप अपने स्टैटिक website को होस्ट कर सकते हो फ्री में। अब मैं स्टैटिक इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि GitHub में डेटाबेस नहीं होता है, आपको बनाना का अलाउ नहीं करते हैं वो, ठीक है। तो किसी भी तरह का डेटाबेस सर्विसेज अलाउ नहीं करता है, तो आप अपना डेटाबेस नहीं रखोगे अपने website में तो वो स्टैटिक website ही हुआ। तो स्टैटिक website भी बहुत तरह का हो सकता है, जैसे आप मान लो अपना ऑनलाइन रेज्यूमे या पोर्टफोलियो या कोई भी स्टैटिक website हो गया या डॉक्यूमेंटेशन हो गया किसी सॉफ्टवेयर का, तो ये सब अगर आपने बनाया है और आप चाहते हो कि फ्री में होस्ट करना तो आप कर सकते हो। अब देखो डेटाबेस इसमें नहीं होता है, तो अगर आप कोई डायनेमिक website या डेटाबेस वाला website बना रहे हो तो उसके लिए आपको hosting सर्विसेज लेना पड़ेगा। और मैंने पहले से वीडियो बनाया हुआ है, ये देखो Tech Gun पे आपको यहाँ पे मिल जाएगा पॉपुलर वीडियोस टू में how to upload your website on server, ठीक है। तो इस वीडियो को देखकर आप लोग होस्ट कर सकते हो अगर आपको डेटाबेस वाला hosting चाहिए तो। और अगर आपको फ्री में करना है तो उसके लिए तो GitHub Pages है ही। Website को होस्ट करने के लिए website तो चाहिए होगा, तो मैंने website बनाया नहीं है, मैंने क्या किया है फ्री में टेम्पलेट डाउनलोड कर लिया। तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहाँ पे डाउनलोड किया, कैसे किया। तो मैंने गूगल पे जाके लिखा फ्री website टेम्पलेट, ये जो फर्स्ट साइट आया free C S S dot com, उस पर मैं गया और उस पर देखो ये वाला जो थीम है, मैं ओपन करके दिखाता हूँ इस वाले थीम को। ये देखो यहाँ पे हमारे पास डाउनलोड का ऑप्शन था, मैंने डाउनलोड कर लिया है, ठीक है। ये देखो मेरे पास डाउनलोड जिप फाइल हुआ था, उसको एक्सट्रैक्ट किया, मेरे पास पूरा website यहाँ पे देखो पड़ा हुआ मिलेगा। हाँ ये देखो मेरे पास पूरा website है। अगर मैं इसको index dot H T M L पे क्लिक करूं तो आप देखो मेरे पास website खुल के आ जाएगा। यहाँ पे ये देखो पूरा website आ गया, हमारे पास पूरा website बना हुआ है। तो क्योंकि मुझे website डेमोन्स्ट्रेट करना था कि किस तरीके से होस्ट करते हैं, तो मैंने खुद से बनाया नहीं है, मैंने इसको क्या किया डाउनलोड कर लिया। और ये देखो अबाउट पेजेस, सर्विसेज, सब कुछ इसमें बना हुआ है, सब कुछ लिंक है, ठीक है। तो आप लोग भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो अगर किसी भी तरह का मतलब फ्री टेम्पलेट आपको चाहिए तो, ठीक है। मुझे डेमोन्स्ट्रेट करना था इस वजह से मैंने डाउनलोड मार लिया। और अगर आप खुद से बनाना चाहते हो तो देखो मेरे पास tutorial तो है ही, H T M L, C S S और H T M L, C S S का project, JavaScript, Bootstrap, React, jQuery, सब कुछ बना रखा है मैंने ऑलरेडी वीडियो, तो ये सब देख के आप खुद से बना सकते हो, नहीं तो फिर उसी तरीके से टेम्पलेट डाउनलोड करके अगर आप कोई काम करना चाहते हो तो कर सकते हो। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि github dot com पे जाना है, ठीक है। मैंने साइन इन कर रखा है इसलिए मैं प्राइवेट विंडो में फिर से टाइप करूंगा GitHub, ठीक है। यहाँ देखो github dot com पे आप जाओगे, अगर आपने रजिस्टर नहीं किया है अब तक github dot com पे अकाउंट नहीं बनाया है तो आपको क्या करना है, ये साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के वो जैसे जैसे इंस्ट्रक्शन देता जाएगा आपको फॉलो करते जाना है और अपना अकाउंट बना लेना है, ठीक है। जैसे अभी यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालना पड़ेगा, फिर कंटिन्यू करना पड़ेगा, इस तरीके से तीन चार स्टेप में वो आपका अकाउंट क्रिएट करवा देगा। क्रिएट करवाने के बाद अकाउंट आपको फिर से क्या करना है, साइन अप पे जाना है। साइन अप पे जाओगे तो यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड जो आपने डाला होगा वो डाल के लॉगिन कर लेना। मैंने ऑलरेडी लॉगिन किया हुआ है, ये देखो मेरा अकाउंट ऐसा है, राइट। तो हम लोग GitHub पे लॉगिन कर चुके हैं।
अब आपका काम क्या है कि एक नया repository बनाना है, तो उसके लिए आप यहाँ पे जो न्यू लिखा हुआ है आप इस पे क्लिक कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको नाम देना होगा, तो मान लो मैं अपना नाम देता हूँ फ्री होस्ट अपने website का, ठीक है। और देखो यहाँ पे दिखा रहा है free host is available, right. तो इसमें आपको क्या करना है, free host dot GitHub dot I O, तो हमने यहाँ पे ऐसा बना दिया और ये यहाँ पे ग्रीन टिक लग चुका है, मतलब ये नाम अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में भी कुछ डाल सकते हो अगर आपको डालना है तो, ये ऐसे ही ऑप्शनल है इसलिए मैं छोड़ दे रहा हूँ। यहाँ पे पब्लिक ही रहने देना है। और मैं ऐड और रेडमी फाइल ऐड कर देता हूँ, अगर आपको नहीं करना तो नहीं करना है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ पे क्रिएट repository पे आप क्लिक कर लो। जैसे ही आपने क्रिएट repository किया आपका repository बन के आ गया, ठीक है। तो आपका एक रेपो बन गया। अब आपको क्या करना है कि GitHub डेस्कटॉप डाउनलोड करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको GitHub डेस्कटॉप, ये एक सॉफ्टवेयर है GitHub डेस्कटॉप, तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। इससे क्या होगा कि आपके कंप्यूटर पे जो भी फाइल रखा हुआ है website का वो GitHub ऑनलाइन चला जाएगा, ठीक है। तो वो करना है आप। तो यहाँ देखो विंडोज़ के लिए मैं डाउनलोड कर रहा हूँ, अगर आपका मैक है तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो मैं विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ तो इसके लिए डाउनलोड पे लगा दिया मैंने। ओके, तो ये डाउनलोड हो चुका है। तो आप अपने डाउनलोड में जाके ये देख सकते हो। मैं यहाँ से डबल क्लिक करके इसको डायरेक्ट इंस्टॉलेशन पे ऑन कर देता हूँ। अब आप देख सकते हो इंस्टॉलेशन हमारा स्टार्ट हो चुका है। ओके, ठीक है, मैं फिर से साइन इन करना चाहता हूँ तो मैं इसको ऑथेंटिकेट करूँगा कि मैं इस पे लॉगिन हूँ, तो यहाँ से करते हैं हम लोग, ठीक है। मैंने कर दिया है ऑथराइज करने के लिए डेस्कटॉप पे, रिमूव, हम्म, तो यहाँ पे मैंने कर लिया। अब देखो अब हमारे पास यहाँ पे repository दिखना स्टार्ट हो चुका है। आपको क्या करना है, लॉगिन करोगे, आपने देखा कैसे लॉगिन करना है, वहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन आएगा तो लॉगिन करोगे तो वो browser में ले जाके आपको लॉगिन करवा देगा, ठीक है। यहाँ से जैसे मैंने ऑथेंटिकेट किया। अब उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जाओगे तो यहाँ पे आपको दिखाएगा कि आपका कितना repository है। हमारा कौन कौन सा है, Tech Gun फ्री होस्ट और ये रिएक्ट वाला था एक्सपेंस ट्रैकर, राइट। तो यहाँ से आपको जो आपने वहाँ पे बनाया था उस पर डबल क्लिक करके क्लोन कर लेना है। यहाँ पे देखो क्लोन, ठीक है। ये बोल रहा है कि आपको क्लोन करने के लिए कहाँ जाना पड़ेगा, पहले मैं देख लेता हूँ क्या है। यूआरएल है, लोकेशन, लोकल पाथ। अच्छा, ये बोल रहा है कि आप लोकल पाथ दो जहाँ पे आप रखना चाहते हो इसको, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको चूज कर लेते हैं। मैं फिलहाल डॉक्यूमेंट में ही रख लेता हूँ, डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। यहाँ पे डॉक्यूमेंट में मैं एक फोल्डर बना लेता हूँ जिसका नाम रखते हैं फ्री होस्ट GitHub अब मैं सेलेक्ट फोल्डर कर लेता हूँ। तो अब देखो, अब मैंने किया क्या है यहाँ पे, यहाँ पे हमारे पास क्या हुआ है कि GitHub का वो यूआरएल है जो ऑनलाइन है यहाँ पे। अगर आप, हाँ यहाँ पे देखो, यहाँ देखो, ये जो ऊपर हमारा यहाँ पे यूआरएल है H T T P S GitHub dot com, और यहाँ पे ये सेम यूआरएल है, मतलब कि ऑनलाइन वाले का जो यूआरएल है वो और local folder का नाम, जैसे देखो यहाँ पे हमने local folder का नाम अभी दिया था फ्री होस्ट GitHub, तो इसके अंदर एक और फोल्डर वो बना लेगा, ठीक है। तो ये हमें चूज करना था। अब क्या हो क्या रहा है यहाँ पे, ये दोनों को लिंक कर दिया जा रहा है, ठीक है। ऑनलाइन ये और हमारे डेस्कटॉप पे ये फोल्डर दोनों लिंक होगा, ठीक है। लिंक होके हमारे पास क्या होगा कि जो ऑनलाइन हमारे पास फाइल्स था वो हमारे डेस्कटॉप पे आ जाएगा, और जब हम जब हम लोग डेस्कटॉप से ऑनलाइन भेजना चाहेंगे वो वहां चला जाएगा। तो हम लोग इसको करते हैं क्लोन, क्लोन पे क्लिक किया। अब देखो मैंने क्लोन पे क्लिक कर दिया है। अब ये मुझे कह रहा है कि इसको विजुअल स्टूडियो के साथ अगर आपको उस फोल्डर को ओपन करना है तो कर सकते हो, उसमें कुछ एडिट करना कर सकते हो। मैं क्या करूंगा, शो इन एक्सप्लोरर करूंगा, ठीक है। मैं वो फोल्डर देखना चाहता हूं जहां पे है। देखो यही डॉक्यूमेंट्स के अंदर हमने बनाया था फ्री होस्ट GitHub, और उसके अंदर ये बन चुका है। अब इस फोल्डर में जो भी फाइल मैं डालूंगा वो मैं ऑनलाइन भेज सकता हूं अपने उसमें, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मेरे पास मैंने ये वाला, मेरे पास सारा का सारा डॉक्यूमेंट था जो website का फाइल, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। किसमें पेस्ट करना है, जो अभी हमने बनाया था, ठीक है, जो हमारा खुल के आया। कहाँ से खुलता है वो मैंने आपको दिखाया है, ठीक है। अब देखो अब हमारे पास सारा का सारा फाइल कॉपी हो चुका है। जैसे ही मैंने यहाँ कॉपी किया, यहाँ पे हमारा दिखना स्टार्ट हो गया। अब आपको क्या करना है, इसको कमिट कर देना है। कमिट करने के लिए यहाँ पे कुछ आपको लिखना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फर्स्ट कमिट, कुछ भी ऐसा आप जो भी आपके लिए मीनिंगफुल है वो आप डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको कमिट कर देना है। कमिट करते ही ये चेंजेस हो चुका है। अब आपको क्या करना है, लेकिन आप यहाँ पे आओगे और रिफ्रेश करोगे अपने अकाउंट पे GitHub पे, तो कुछ भी नहीं होगा। अभी भी यहाँ पे कुछ भी नहीं आया। लेकिन मैंने आपको क्या बोला था कि जो भी आप अपने लोकल सिस्टम में इस फोल्डर में जो भी डालोगे वो ऑनलाइन चला जाएगा। वो ऑनलाइन कैसे जाएगा, कमिट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है push commit to the origin remote, तो आपको यहाँ पे पुश ओरिजिन पे क्लिक कर देना। पुश करते ही वो क्या करेगा, स्टार्ट कर देगा अपलोड करना सारी चीजें, ठीक है। जब अपलोड हो जाएगा तो आपको दिखाएगा। हाँ ये देखो हो चुका है, राइट। अब हम लोग क्या करते हैं, ऑनलाइन जाते हैं और एक बार और रिफ्रेश करेंगे। रिफ्रेश करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे हमारे पास सारा फाइल जो हमने डेस्कटॉप पे रखा था वो आ चुका है, ठीक है। तो GitHub डेस्कटॉप हम लोग सिर्फ इसलिए रखते हैं ताकि हमारे डेस्कटॉप पे, हमारे सॉरी हमारे जो कंप्यूटर है वहां पे एक फोल्डर में जो भी फाइल डालेंगे वो हमारा ऑनलाइन यहाँ पे आ जाएगा। तो हमने कनेक्ट किया, वो मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो हमारे पास ऑनलाइन अब सारा फाइल आ चुका है। अब हमें क्या करना है कि हमारे जो हमारा ऑनलाइन रिपो है उसमें सेटिंग पे क्लिक करना है।
यहाँ सेटिंग में आपको क्या करना है कि पेजेस ढूंढना है। देखो पेजेस यहाँ पे, यहाँ पे पेजेस है, इस पे क्लिक कर देंगे। इस पे क्लिक करते ही वो हमसे पूछेगा कि आपका सोर्स क्या है, डिप्लॉय फ्रॉम अ ब्रांच, कौन सा ब्रांच, ठीक है। तो आपको इसी पे रहने देना है, deploy from a branch, right. कौन सा ब्रांच, नन में से आपको लिख देना है मेन, मेन हमारा जो मेन ब्रांच है उसको डिप्लॉय करना है, ठीक है। ये ऑटोमेटिक रूट वगैरह आ जाएगा, आपको सेव पे क्लिक कर देना है यहाँ पे। अब आप सेव आपने कर दिया है। अब देखो इसको लाइव होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है। तब तक मैं आपको बता देता हूं कि देखो यहाँ पे आप अपना कस्टम डोमेन भी यूज कर सकते हो, राइट। तो अभी जो हमारा है Techgun dot GitHub dot I O, उसके जगह पे आप अपना कस्टम डोमेन यूज कर सकते हो। उसके लिए डीएनएस रिकॉर्ड वगैरह चेंज करना पड़ता है, तो वो मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि उसके लिए भी आपको डोमेन खरीदना ही पड़ेगा। तो मैं अभी बिल्कुल फ्री में बता रहा हूँ, तो मैं यही रख रहा हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेना है। रिफ्रेश करते ही आपका यहाँ पे देखो मैसेज आ जाएगा, your site is live at इतना। अब ये यूआरएल को आप कॉपी करो या इस पर क्लिक करके चले जाओ, ठीक है। तो जब मैं क्लिक करके आ रहा हूँ तो देखो हमारा वही website है जो मैंने डाउनलोड किया था। और देखो यूआरएल क्या है, यूआरएल हमारा है Techgun dot GitHub dot I O और उसके बाद यहाँ पे है free host dot GitHub dot I O, ठीक, ठीक है। तो आप अगर चाहो तो मैंने पहले आपको क्या बताया था कि यहाँ पे जनरल पे जाओ और यहाँ पे इसको रीनेम भी कर सकते हो। तो अगर मैं इसको यहाँ से GitHub डॉट आई ओ हटा के रीनेम कर देता हूँ, ये देखो मैंने इसको रीनेम कर दिया है। अब मैं सेटिंग में जाता हूँ, सेटिंग में जाके पेजेस पे जाता हूँ फिर से। अब देखो अब हमारा यूआरएल ऐसा हो गया पेज फ्री होस्ट, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग जाते हैं, अब देखो हमारा यूआरएल क्या हो गया, Techgun dot GitHub dot I O, उसके बाद हमारा repository का नाम फ्री होस्ट, ठीक है। इस पे हमारा website होस्टेड है। अबाउट पेज पे जाना चाहोगे अबाउट पे क्लिक करो, देखो अबाउट पेज खुल रहा है। सर्विसेज पेज पे जाना चाहोगे सर्विसेज पेज खुल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने देखा कि आप फ्री में GitHub page का सर्विसेज यूज करके अपने website को होस्ट कर सकते हो। बस लिमिटेशन क्या है कि इसमें डेटाबेस आप नहीं बना सकते हो, आपको स्टैटिक website ही अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर किसी दिन आप चाहते हो कि अब ये website को बंद कर देना है तो आपको क्या करना है, यहीं पे दोबारा सेटिंग में आके पेजेस पे आना है और यहाँ पे देखो ये जो तीन डॉट है उस पर क्लिक करोगे तो अनपब्लिश साइट का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर दोगे तो आपका website अनपब्लिश हो जाएगा, राइट।
तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको चैनल को दोबारा ढूंढना ना पड़े और जब भी मैं कोई ऐसा कंटेंट बनाऊं तो वो आप तक पहुंच सके।